हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का स्वागत है RISE Smart Hindi YouTube channel पर। आज हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट Geography के क्वेश्चन के बारे में जो एग्जाम में आए हुए हैं। तो पीवाईक्यू हम देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास रहने वाली है। सभी स्टूडेंट क्लास का लिंक शेयर भी करेंगे और लाइक भी करेंगे। और कुछ इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में 2023 में आए हुए हैं। तो आइए देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानसून के दौरान सबसे पहले सबसे कम वर्षा होती है? Which of the following places receive least rainfall during monsoon season? तो देखिए बच्चों, सबसे कम वर्षा कहां पर होती है? सबसे कम वर्षा की अगर हम बात करें तो वो है आपका लेह लद्दाख, क्योंकि जो लेह लद्दाख है वो भारत का कोल्ड डेजर्ट है। क्या है वो? भारत का कोल्ड डेजर्ट, शीत मरुस्थल है, वहां पर स्नोफॉल होता है, वहां पर रेनफॉल नहीं होता। जबकि भारत में सबसे ज्यादा जो रेनफॉल होती है वो मेघालय के मौसिनराम में होती है। ये क्वेश्चन पूछा गया है 2023 में, वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए जरूरी नहीं सेम क्वेश्चन आए, लेकिन मीन्स ये वाला टॉपिक जो रेनफॉल वाला टॉपिक है इंडिया की, वो इंपॉर्टेंट बनता है। हमें ये चीजें पता चलती हैं। देखिए जो अभी प्रीवियस ईयर होते हैं उससे हमें इन चीजों का ज्ञान होता है कि कौन से क्वेश्चन आए हुए हैं, कैसे क्वेश्चन आए हुए हैं, तो बहुत सारी चीजें हमें पता चलती है। जिस रास्ते पर आपको चलना है वो रास्ता पहले आपको देखना पड़ेगा, उस रास्ते की पहले आपको जानकारी लेनी पड़ेगी, तब वो रास्ता आपके लिए बेनिफिशियल होगा। ठीक है, इसी तरह से आपको एग्जाम देना है एसएससी का, तो एसएससी ने कैसे क्वेश्चन Geography से पूछे हैं, किस लेवल के पूछे गए हैं, किस टॉपिक से पूछे गए हैं, ठीक है ना, किन ऑप्शन के साथ पूछे गए हैं, किस लैंग्वेज में पूछे गए हैं, तो वो आपको पहले पता करना पड़ेगा, तभी आप होंगे सक्सेसफुल। तो याद रखना, भारत का जो मानसून है, भारत की जो रेनफॉल है, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रीय जलमार्ग सेकंड, नेशनल वाटरवे सेकंड किस नदी पर विकसित किया गया है? क्वेश्चन पूछा गया है एमटीएस एग्जाम 2023 में। On which river has national waterway second been developed in India? तो देखिए भारत में अभी तक कहीं भी जो रिवर्स है उनका हम यू, ज्यादा यूज ट्रांसपोर्ट के लिए नहीं करते हैं, ठीक है, जबकि जो विदेश हैं दूसरे देशों में भी रिवर्स का यूज किया जाता है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए भारत में भी क्या हुआ, अब नदियों पर नेशनल वाटरवेज बनाने लगे हैं। भारत का फर्स्ट इनलैंड वाटरवेज है गंगा नदी का, लेकिन सेकंड की अगर हम बात करें तो वो है ब्रह्मपुत्र नदी का, जो कि ब्रह्मपुत्र नदी का असम में सदिया से धुबरी तक का जो मार्ग है वो नेशनल वाटरवेज सेकंड है। ठीक है, फर्स्ट भी एग्जाम में पूछा जा सकता है प्यारे बच्चों, तो फर्स्ट का आप याद रखें गंगा नदी का, ये भारत का फर्स्ट नेशनल वाटरवेज है। ये कहां से कहां तक है? ये प्रयागराज से है आपका हल्दिया तक, हल्दिया मीन्स पश्चिमी बंगाल, ठीक है। ये आपका यूपी, यूपी स्टेट है, यूपी से उत्तर प्रदेश राज्य से वेस्ट बंगाल राज्य तक है आपका भारत का फर्स्ट इनलैंड वाटरवेज, ठीक है, भारत का प्रथम आंतरिक राष्ट्रीय जल मार्ग। और सेकंड है आपका ब्रह्मपुत्र नदी पर असम से धुबरी तक। क्वेश्चन देखिए, ये भी 2023 के क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी झील खारे पानी की झील है? Which of the following lakes is a salt water lake. तो इनमें से अगर हम बात करें सबसे अधिक खारी का क्वेश्चन है, सिर्फ खारी है, वो इंडिया की भी दी हुई है, वो आपके वर्ल्ड की भी दी हुई है। तो इनमें सबसे जो खारी झील है वो है चिल्का झील। कौन सी आपकी? चिल्का लेक। कहाँ पर है? ये आपकी ओडिशा स्टेट में है। ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कहाँ पर है ओडिशा? ये वेस्ट डायरेक्शन, ईस्ट डायरेक्शन में है भारत के। और ये झील का कौन सा प्रकार है? लेगुन लेक है। ये कौन सी झील है बच्चों? याद रखना लेगुन, ये लेगुन झील का एक प्रकार है। जबकि भारत सॉरी विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील, तो ये लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है आपकी वर्ल्ड की। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील ये आपका कौन सी है? सुपीरियर, ये कनाडा राज्य में है। यहाँ पर फाइव ग्रेट लेक्स है, सुपीरियर, मिशिगन, ओंटारियो, इरी, ये पांच महान झीलें हैं। टिटिकाका विश्व की सबसे ऊंची नौगम्य झील है, तो इंपॉर्टेंट है ये भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भाई लाइक शेयर जरूर करते रहिए। क्वेश्चन है बेटा, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उन राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का सही जोड़ी पहचानिए जिन्होंने उच्चतम साक्षरता दर्ज की है। Identify the correct pair of state and union territories which have recorded the highest literacy rate as per census of 2011। तो 2011 का डेटा पूछा गया है, अभी वहीं से पूछे जाएंगे क्योंकि 21 का डेटा भी हमारे पास नहीं है। और ये क्वेश्चन भी आता है, पॉपुलेशन चैप्टर वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको समझना पड़ेगा। तो अगर इसके आंसर की बात करें तो केरला में तो हमेशा ही रहता है, और यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो वो है आपका लक्षद्वीप। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, बंगाल की खाड़ी में स्थित विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा किस प्रकार की वनस्पति को दर्शाता है? What type of vegetation does Sundarban, the world's largest delta located in the Bay of Bengal represent? तो लार्जेस्ट डेल्टा है, क्वेश्चन से ही आपको याद होता है, बंगाल की खाड़ी में लोकेटेड सुंदरबन डेल्टा। यहाँ पर कैसे फॉरेस्ट हैं? तो यहाँ पर जो फॉरेस्ट मिलते हैं उनको हम मैंग्रोव फॉरेस्ट के नाम से जाना जाता है, और ये एवरग्रीन फॉरेस्ट है, ठीक है, और इनको हम पर्यावरण के रक्षक भी कहते हैं। ये क्वेश्चन तो आ चुका है, लेकिन दूसरा क्वेश्चन भी बन सकता है कि किन वनों को पर्यावरण के रक्षक कहा जाता है। तो पर्यावरण के रक्षक हम बोलते हैं मैंग्रोव वन को, ये एवरग्रीन फॉरेस्ट है, CO2 का एब्जॉर्ब करते हैं। क्लियर? चलिए क्वेश्चन है नेक्स्ट आपके लिए बेटा, अरब सागर में मुंबई हाई उच्च हाई किसके खनन के लिए जाना जाता है? Bombay high region in the Arabian Sea is known for mining. तो बॉम्बे हाई की अगर हम बात करें, अरेबियन सी भारत की वेस्ट डायरेक्शन में है, ये अरेबियन सी है आपका, यहीं पर महाराष्ट्र में बॉम्बे है। बॉम्बे हाई एक एरिया है कौन सा, इसी के आसपास का, जो किसका प्रोडक्शन करता है, जो करता है आपका मिनरल ऑयल का, खनिज तेल का। जो मिनरल ऑयल है वो निकाले जाते हैं अवसादी चट्टानों से, सेडिमेंट्री रॉक से निकाले जाते हैं। याद रखना, एक क्वेश्चन आता है कि किन तरह की चट्टानों से मिनरल ऑयल या प्राकृतिक गैस निकाली जाती है, तो आंसर होगा आपका सेडिमेंट्री रॉक्स। क्लियर। चलिए क्वेश्चन है, गोविंद सागर भाखड़ा नांगल परियोजना पर है, ये किस राज्य में है? गोविंद सागर डैम भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट से रिलेटेड है, वो किस स्टेट में है? तो याद रखना वो आपका हिमाचल प्रदेश में है। कौन सी नदी पर है? सतलज नदी पर है। देखिए भाखड़ा गोविंद वल्लभ पंत सागर, गोविंद वल्लभ पंत सागर रिहंद नदी पर है उत्तर प्रदेश में। यह है गोविंद सागर, यह है आपका हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी पर, और ये आपका भाखड़ा नांगल प्रोजेक्ट जो कि भारत का सबसे ऊंचा डैम भी है और बड़ा भी है, सॉरी ऊंचा आपका टिहरी डैम है। क्वेश्चन है नेक्स्ट आपके लिए, अरब सागर निम्नलिखित में से किस महासागर का विस्तार है? The Arabian Sea is an extension of which of the following. तो आप तो जानते हैं बेटा फाइव ओशन है, इन फाइव ओशन के बहुत सारे सी हैं, बहुत सारे, बहुत सारी गल्फ है, बहुत सारी खाड़ियां हैं। तो अगर हम बात करें अरब सागर का जो भाग, अरब सागर जो भाग है वो इंडियन ओशियन का है। इसी के साथ साथ लाल सागर, लाल सागर, अंडमान सागर, फारस की खाड़ी, ठीक है, आपका मन्नार की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी, ये सब इंडियन ओशियन के ही पार्ट हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है, तो आया हुआ क्वेश्चन आपका, मेघालय की इनमें से कौन सी जनजाति का शाद मस्तिया या विजय नृत्य जनजाति के प्रमुख त्योहारों के दौरान किया जाने वाला एक प्राचीन युद्ध नृत्य है? तो याद रखना मेघालय की जो खासी पहाड़ी है, और जो मेघालय वो खुद खासी पहाड़ी पर ही लोकेटेड है। मेघालय खासी पहाड़ी पर है और खासी जनजाति भी है जिसके द्वारा विजय नृत्य, युद्ध नृत्य किया जाता है। क्वेश्चन है आपके लिए, भारत की जलवायु का वर्णन करने के लिए प्रयुक्त सामान्य शब्द क्या है? What are the common terms used to describe the climate of India? तो प्यारे बच्चों भारत क्या है? भारत मानसूनी जलवायु का एक देश है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट है। तो इस तरह के क्वेश्चन आपके 2023 में पूछे गए हैं एमटीएस एग्जाम में। मुझे पूरी उम्मीद है आप इन क्वेश्चन को समझोगे, याद करोगे, टॉपिक आप समझोगे कौन से टॉपिक से लिया गया है, तो ये इंपॉर्टेंट है। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you and good luck.